Hello friends, VineetS exploring the beautiful minds में आप सभी का वेलकम है। और विनीत एस के इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट्स के इस सेक्शंस में आज हम लोग देखेंगे अ न्यू एक्सोप्लेनेट्स के बारे में, Zycov D the world first needle free COVID nineteen vaccines के बारे में और Bolbachia Bacteria के बारे में। सो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोग चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम जब भी कोई नया साइंस एंड टेक के डेवलपमेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन लेकर आएँ आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँचे। सो लेट्स स्टार्ट फ्रेंड। अभी क्या है कि रिसेंटली अहमदाबाद बेस्ड एक लेबोरेटरी है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, यानी जो अपना डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस है, it comes ministry of personnel and public grievance का के अंडर में आती है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस। तो डिपार्टमेंट्स ऑफ स्पेस जो भी है उसकी एक लेबोरेटरी है Ahmedabad based, that is physical research laboratory. तो उसने क्या किया है कि उसने एक नया एक्सोप्लेनेट की डिस्कवरी की है। तो जो भी अपना नया एक्सोप्लेनेट्स की डिस्कवरी की है वो तकरीबन अर्थ से उसका जो भी दूरी है वो है seven twenty five light years away, यानी कि उस जो नया एक्सोप्लेनेट्स का जो डिस्कवर किया गया उसका सात सौ पच्चीस लाइट ईयर्स अवे है फ्रॉम द अर्थ। और अगर हम मास की बात करेंगे उस नए एक्सोप्लेनेट्स के बारे में तो it is one point five tons of mass of the sun, यानी सन का जो अपना सूर्य का जितना भी मास है उसके तकरीबन वन पॉइंट फाइव टन्स यानी डेढ़ गुना भारी है। इस न्यू एक्सोप्लेनेट्स का नाम क्या है? तो दोस्तों इस जो भी नया ये एक्सोप्लेनेट्स खोजा गया है इसका नाम है T O I one seven eight nine B और इसको H D eight two one three nine के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि एक्सोप्लेनेट्स क्या होते हैं? तो मैं आपको बता दूं, any planet outside our solar system is called exoplanets, यानी कि वो सारे प्लेनेट्स जो हमारे सोलर सिस्टम से बा-, बाहर के हैं उनको हम एक्सोप्लेनेट्स जानते हैं। So most of the exoplanets जो होते हैं ये क्या करते हैं, ऑर्बिट अराउंड द स्टार्स, यानी जो हमारे स्टार्स होते हैं उनके अराउंड ऑर्बिटिंग करते हैं ये जितने भी सारे एक्सोप्लेनेट्स होते हैं। लेकिन कुछ एक ऐसे एक्सोप्लेनेट्स भी होते हैं जो क्या करते हैं, यूनिवर्स में फ्री फ्लोटिंग करते हैं, यानी वो किसी स्टार्स के अराउंड ऑर्बिट नहीं करते हैं। तो ऐसे प्लेनेट्स को हम लोग रोग प्लेनेट्स के नाम से जानते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये प्राय जो भी, जो भी रोग प्लेनेट्स होते हैं प्राय क्या होते हैं, जिस भी गैलेक्सी में पाए जाते हैं उस गैलेक्सी के सेंटर के अराउंड ही ऑर्बिटिंग करते हैं।
दोस्तों, ये जो अपना ये नया एक्सोप्लैनेट्स जो खोजा गया है, ये कोई पहला एक्सोप्लैनेट्स नहीं है जो खोजा गया है। इससे पहले 2018 में भी एक एक्सोप्लैनेट्स की डिस्कवरी की जा चुकी है, जिसको हम लोग K two two three six B के नाम से जानते हैं। स्टार्स के अराउंड इतनी क्लोज प्रॉक्सिमिटी में, मतलब जो भी एक्सोप्लैनेट्स पाया जाता है, और अगर उसका मास 0.25 से लेकर sum of the Jupiter's mass के बराबर है, यानी कुछ एक जुपिटर्स मास के बराबर है, तो ऐसे एक्सोप्लैनेट्स को हॉट जुपिटर्स कॉल्ड किया जाता है, यानी उनको हॉट जुपिटर्स बोला जाता है। तो ये सारा कुछ था दोस्तों, जो भी अपना ये नया एक्सोप्लैनेट्स खो, खोजा गया है, जिसकी डिस्कवरी की गई है। अब हम लोग देखते हैं Zycov D के बारे में। तो दोस्तों ये Zycov D क्या है? This is the world first needle free plasmid DNA vaccine. ये क्या है कि needle free plasmid DNA vaccine है वर्ल्ड की फर्स्ट। और ये क्या होता है, it is administered in first two layers of the skin, यानी कि जो ये वैक्सीन है Zycov D, इसको क्या होता है कि स्किन की फर्स्ट टू लेयर्स में एडमिनिस्टर्ड कराया जाता है। इसको सेम उसी तरीके से यानी उसी मैकेनिज्म से एडमिनिस्टर्ड कराया जाता है जैसे कि हम जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं, यानी जो शुगर के मरीज़ होते हैं, उन उनमें जो इंसुलिन के टीके जिस तरह से दिए जाते हैं, उसी विधि से इस वैक्सीन को एडमिनिस्टर्ड कराया जाता है। दोस्तों ये जो नई वैक्सीन जिस ये खोजी गई है Zycov D, इसको थ्री डोज में एडमिनिस्टर्ड कराया जाता है। पहला डोज लेने के तकरीबन 28 दिन बाद दूसरा डोज दिया जाता है और फिर उसके 28 दिन बाद, यानी कि पहले डोज से तकरीबन 56 डेज आफ्टर इसका थर्ड डोज दिया जाता है। So it is a three dose vaccine. And अब देखते हैं दोस्तों कि ये प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन क्या होता है। तो आ, मैं आपको बता दूं, plasmid DNA vaccine a piece of DNA encoding the antigen is inserted into a bacterial plasmid. क्या होता है कि डीएनए का एक छोटा सा टुकड़ा जिसमें एंटीजेंस के बारे में इंफॉर्मेशन होती है, उसको हम क्या करते हैं कि बैक्टीरियल प्लाज्मिड के अंदर इंसर्ट करा देते हैं और फिर उसी सेम बैक्टीरियल प्लाज्मिड को क्या होता है, आ, हम मसल्स के अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हैं। मसल्स के अंदर इंट्रोड्यूस कराने के बाद जब वो बैक्टीरियल प्लाज्मिड अंदर चला जाता है तो वो सेल्स में चला जाता है। सेल्स में जाने के बाद वो क्या होता है, जो आ, क्या करता है कि एंटीजेंस का प्रोडक्शन स्टार्ट कर देता है। एंटीजेंस का हमारे सेल्स में जो एंटीजेंस का प्रोडक्शन स्टार्ट करना शुरू कर देता है। इसी तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन्स को।
दोस्तों अब ये जानते हैं कि ये एंटीजन क्या होता है। So part of the disease causing pathogen that induces an immunity response from our body. जो क्या दोस्तों ये रोग पैदा करने वाले रोग का एक हिस्सा ही होता है जो एंटीजन होता है। जब आप डीएनए के बारे में पढ़ेंगे तब आप जानेंगे कि ये एंटीजन क्या होता है, पैथोजन क्या होता है। तो अभी मैं थोड़ा सिंप्लीफाइड वर्जन में आपको बता दूँ कि एंटीजन क्या होता है। तो ये एंटीजन रोग पैदा करने वाले रोग का ही एक हिस्सा होता है जो हमारे शरीर में क्या होता है, प्रतिरक्षा प्रति प्रतिरक्षा प्रतिका प्रतिक्रियाओं को प्रेरित करता है। यानी ये क्या यह क्या करता है कि ये एंटीजन जो होता है वो उस पर्टिकुलर डिसीज़ को कैसे कंट्रोल करे, उसके जो अपने जो पैथोजेंस होते हैं उसको इंक्रीज़ करता है, इंक्रीज़ करता है, यानी कि उनकी संख्या को बढ़ा देता है ताकि हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाए और हमारे शरीर के अंदर एक रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास हो सके। तो दोस्तों ये जो अपना वैक्सीन जो डिस्कवरी की गई है Zycov D, it is very क्या है, सेफ वैक्सीन है, ये बहुत ही सेफ वैक्सीन है, ईजिली मैन्युफैक्चर्ड की जा सकती है और इट इज़ क्वाइट अनएक्सपेंसिव, यानी कि ये जो अपना नया वैक्सीन है इसकी बहुत ज़्यादा कीमत नहीं है। So it is a good vaccine. Now let's see Wolbachia bacteria. तो बोलबचिया बैक्टीरिया के बारे में देखते हैं दोस्तों। अभी क्या हुआ है कि रिसेंटली इंडोनेशिया की एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उसने ये रिसर्च पब्लिश्ड की है कि अगर जैसे कि डेंगू का जो जो डेंगू का जो मस्क मच्छर होता है, डेंगू मॉस्किटो जो होता है, अगर उसमें बोलबचिया बैक्टीरिया पाया जाता है तो तकरीबन सेवेंटी सेवन परसेंट डेंगू के केसेस में कमी पाई गई है। इस तरह की उसने रिसर्च को पब्लिश्ड किया है। तो दोस्तों ये बोलबचिया बैक्टीरिया क्या होता है, it is a common bacteria. ये एक कॉमन बैक्टीरिया बैक्टीरिया होता है जो तकरीबन साठ परसेंट इंसेक्ट स्पीसीज़ में नेचुरली अकर करता है। और ये किस तरह, ये मतलब कि ये जो बोलबचिया बैक्टीरिया होता है ये ये अपना फ्रूट फ्लाइज जो होती हैं या मोट्स हो गई या ड्रैगन फ्लाई हो गई, even some of the mosquito species में भी पाया जाता है और साथ में ये बटरफ्लाई में भी पाया जाता है। So it is a quite common bacteria found in sixty percent insect species. Okay, तो ये जो भी अपना जो दोस्तों ये बोलबचिया बैक्टीरिया होता है इससे ह्यूमंस को कोई भी मतलब नुकसान नहीं होता है। Wolbachia bacteria are safe for the humans, यानी ह्यूमंस के पर्सपेक्टिव से अगर हम देखेंगे तो it is a quite safe bacteria. लेकिन दोस्तों क्या होता है कि जो अपना जैसे मैंने अभी बताया कि जो भी अपना ये बोलबचिया बैक्टीरिया होता है, it naturally occur in some species of the mosquitoes, यानी मॉस्किटोज़ की बहुत सारी प्रजातियाँ होती हैं उनमें ये नेचुरली अकर करता है। लेकिन अपना जो ये अपना जो एजीस जो एडीज़ एजेप्टाइज जो जो डेंगू वाला मच्छर होता है उसके अंदर ये नेचुरली अकर नहीं करता है। तो एडीज़ एडीज़ एजेप्टाइज बैक्टीरिया ये मॉस्किटो क्या होता है species that spreads dengue and other diseases such as chikungunya, Zika virus and yellow fever. जो अपना एजीज एजेप्टाइज मॉस्किटो होता है ये डेंगू को फैलाता है, चिकुनगुनिया को फैलाता है, येलो फीवर हो गया या जीका वायरस के जैसे वायरस को मतलब ये कैरी करता है और उसके रोगों को फैलाता है। और जो अपना जो अपना ये जो Bolbachia Bacteria है ये डेंगू वाले मच्छर में नहीं पाया जाता है। तो अभी क्या होता है कि अभी के ये है कि when Aedes aegypti mosquito carry Wolbachia bacteria, जब ये डेंगू वाला मच्छर Wolbachia Bacteria को कैरी करता है तो इसके अंदर क्या होता है, वो जो सारे वायरस होते हैं, जो डेंगू का वायरस है, चिकुनगुनिया का वायरस है, येलो फीवर का वायरस है, ये सारे जितने भी वायरस हैं इससे इसके इससे लड़ने की क्षमता उसमें अंदर डेवलप्ड हो जाती है। यानी डेंगू का जो भी मच्छर होता है अगर वो Wolbachia Bacteria के साथ में उसकी ब्रीडिंग होती है तो उसके अंदर क्या होता है, Wolbachia Bacteria नेचुरली अकर हो जाता है और फिर उसके अंदर डेंगू जैसे हो गया या और अन्य वायरस हो गए, उससे लड़ने की क्षमता का विकास हो जाता है। तो इसीलिए इंडोनेशिया की ये जो भी ये अपना रिसर्च इंस्टीट्यूट उसने ऐसा पब्लिश किया है कि अगर Wolbachia Bacteria के साथ में डेंगू का मॉस्किटो की ब्रीडिंग होती है तो तकरीबन 77% डेंगू के केसेस में गिरावट आती है। तो ये सारा कुछ था Wolbachia Bacteria के बारे में। तो दोस्तों अगर ये ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो आप चैनल्स को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमको भी मोटिवेशन मिलता रहे कि ऐसी नई नई जो भी across the world science and technology से रिलेटेड जो भी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उनकी इन्फॉर्मेशन से मैं आपको अवेयर करा सकूँ। हाँ, सो थैंक यू।